दोस्तों, जैसे कि आप जानते ही होंगे, WhatsApp पर अपनी जो भी प्रोफाइल पिक्चर आप ऐड करते हैं उसे पब्लिकली कोई भी WhatsApp यूज़र देख सकता है। हालांकि आप माय कॉन्टैक्ट ऑप्शन को सिलेक्ट करके सिर्फ अपने WhatsApp फ्रेंड्स को ही अपनी WhatsApp DP दिखा सकते हैं या फिर नोबॉडी ऑप्शन को सिलेक्ट करके अपनी प्रोफाइल पिक्चर को सभी से हाइड कर सकते हैं। लेकिन अब WhatsApp में एक new update आ गया है जिसके थ्रू आप अपनी पब्लिक प्रोफाइल फ़ोटो को किसी भी यूज़र से छुपा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अब आप जिसे चाहो उसे अपनी प्रोफाइल फ़ोटो दिखा सकते हैं या फिर जिसे चाहो उससे हाइड कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, चलिए इस वीडियो में जानते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रमेश सिंह और स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से RMS LIVE LEARNING में। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आपको अपने WhatsApp को प्ले स्टोर में जाके अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद आपको अपना WhatsApp ओपन करना है और टॉप राइट कॉर्नर में ये थ्री वर्टिकल डॉट्स पर क्लिक करना है। इसके बाद सेटिंग्स ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद WhatsApp की सेटिंग्स पेज में अकाउंट ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है और अकाउंट सेटिंग्स में प्राइवेसी ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद WhatsApp की सभी प्राइवेसी सेटिंग्स आपके सामने आ जाएंगी। तो गाइज, यहाँ पर आपको प्रोफाइल फोटो ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद नेक्स्ट इंटरफेस में new update आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर guys everyone option, my contact option और नोबॉडी ऑप्शन पहले से ही अवेलेबल थे, जिनको सेलेक्ट करके आप अपनी प्रोफाइल फोटो को पब्लिकली शो करवा सकते हैं, सिर्फ अपने कॉन्टैक्ट्स को ही दिखा सकते हैं या फिर WhatsApp पर सभी से हाइड कर सकते हैं। लेकिन अब आपको यहाँ पर एक और न्यू ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, my contact except. इस न्यू ऑप्शन के थ्रू आप अपने WhatsApp कॉन्टैक्ट में से किसी भी कॉन्टैक्ट से अपनी प्रोफाइल फोटो छुपा सकते हैं। जैसे आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, इस तरह से आपकी WhatsApp कॉन्टैक्ट लिस्ट ओपन हो जाएगी। तो गाइज, जिन कॉन्टैक्ट से आप अपनी प्रोफाइल फोटो हाइड करना चाहते हैं उन्हें आपको इस तरह से सेलेक्ट करना है और कॉन्टैक्ट सेलेक्ट करने के बाद बॉटम राइट कॉर्नर में आपको चेक मार्क के सर्कल पर क्लिक कर देना है। इसके बाद अपनी कॉन्टैक्ट लिस्ट में से जितने कॉन्टैक्ट्स को आपने सेलेक्ट किया होगा उनसे आपकी प्रोफाइल पिक्चर हाइड हो जाएगी, वो आपकी प्रोफाइल फोटो को नहीं देख पाएंगे। उनके अलावा बाकी सभी फ्रेंड्स को आपकी profile photo as it is show होती रहेगी। तो इस तरह से फ्रेंड्स, जिससे चाहो आप उससे अपनी प्रोफाइल फोटो को हाइड कर सकते हैं और जिसे चाहो उसे दिखा सकते हैं। फिलहाल ये अपडेट WhatsApp के बीटा वर्जन यूज़ करने वाले यूजर्स को मिला है। बहुत ही जल्दी इस new update को सभी के लिए रोल आउट कर दिया जाएगा। अगर आपको नहीं मिला है तो आपको थोड़ा सा वेट करना है, बहुत ही जल्दी आपको भी ये नया फीचर अपडेट मिल जाएगा। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में किसी न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।